अब हमार अक्टिल काम नहीं कही रहा है मलकिन अब लखनों में भी तो आपन कुछ नहीं बचा है ना तो एको काम कीजिए कहीं से ना जहर लाकर हमको दे दीजिए दिए के सुच जाएंगे हम कहा? तुम कहा कह रहे हैं मलकिन? यह को ऐसा है? अब आज के बाद हमरे सामने ऐसी बात ना करना तुम्हारी चेहरा देखके ही तुम जी रहे हैं ना अब तुम मन छोटा करे वाली बात कह रही हूं हमसे तुम मन छोट नहीं करे तो और का करे आप अपनी गल्ती से तो कुछ समझे ने अब बंजारन जैसे कभी ये मंदिर कभी ठाकर के द्वारे यह ऐसी जिन्दगी से का फायदा? अब हमका कौनों दूसर रास्ता नहीं दिखाई दे रहा है एक छो रहा वो हो गवा अब दमाजी दुबारा हम लोगन के अपने अपने घर में घुसने नहीं देंगे अरे आप घुसने की बात कर रहे हैं उक उतलागाद है दूर से देख करी कहीं दुर दुराय ना दे हम लोगन को सही कहा तो मलकिन अब हम लोगन के आपन कहे वाला आपन कहे वाला कौनों नहीं रहा सब तुम्री करने की बाद जो हम सब को भुगतनी पड़ रही है पता नहीं सब कांड के बाद हमार पिटिया पर का बित रही होगी का हाल होगा उसका सित्रमया अरे आईसा तो कोनों दुस्मन के साथ भी ना हो मामा ची यह आप क्या कर रहे है अरे बेटो वही बर्शी का हिसाथ किताब लगा रहा था कुछ जो खाच्चा हुआ हुआ परसी का तो सत्यानास कर दिया हैं सभी मत याद दिलाई उसके बारे पर एक तुफान था अकट चला गया पस हाँ बटो नहीं तो अब तक हम सब लोग वही पड़े होते सलाकों के पीछे लेकिन वो लोग भी तो मंदिर में पड़े हैं अरे पड़े हैं तो पड़े रहने तो मामा जी आपको जाकर सोनिया के माता पिदा से मिलना चाहिए मैं क्यों जाओ उनसे मिलना मेरा उनसे कोई संबद नहीं है कम से कम इंसानियत के नातिस अरे इंसानियत का रिष्टा इंसानों से निभाया जाता है राक्षसों से नहीं राक्षस हैं वो मामा जी ऐसा तो मत बोलिये आखे रिष्टेदारी का मामला है कल उठकर कुछ पूचनी चो गई तो हमारा ही नुकसान है अफ ऐसे भी ये बात जंगल में आपकी तरह फैलेगी गाउं में कितना फैलना था फैल चुकी अरे अब क्या फैलनी है मुझे इन देइमानों के बारे में अब कुछ नहीं सोचना है जिनका रिष्टा है न वहीं सोचें अब मामा जी अब अब भी चेट रहे हैं अरे तो क्या करें, नाको चने चबुआ हैं इन सब ने क्या क्या नहीं किया इनके लिए, लिकिन अब तो लगता है कि सब बेखार हैं अब इन सब बातों को क्या फाइदा मामजी, इस तरह से मंदिर में भी पड़े रहेंगे, तो हमारी बेज़दी होगी मामा जी इतनी बेरुखी मन दिखाई है वो लोग वहां मंदिर में बिखारियों की तरह पड़े हुए और आपको अच्छा लगेगा कि ऐसे आपकी छोटी बहुक के बाबा यही यही सब सोच के कि सागर के साथ ससर है पूरा स्वागत किया है सब सहा है लेकिन आप और नहीं अब मेरे में तम ही नहीं रहा मामा जी सोनिया कह रही थी कि अच्छा होता अगर आप एक बार जाकर उसके माता पिता से बिलने थे देखो बहुत सित मत करो मैं उनसे मिलने नहीं जाओंगा जैसी करनी की है अब उसका फल बोगतने दो और गुसाई जी ने कहा है जो जैसे करही सो तस फल चाखा पीहल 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 तुमका पता है मरके जब तुमरे हांख में आसु आवत है ना तो हमरे करोजे में हमरे करोजे में खुच वथ है आप ही बताईए रोए नहीं तो कह करें हमा सोनिया विटिया मा मा कहे कर हमको खोज़त होगी और हम हमार हमार मन भी सोनिया के लिए तड़प रहा हैं आप कहा करें बताईए कहा सोचे रहे मलकिन और काव एगवाद अज हमरे कारण तुम्रे उपर काव भीतत होई यह हमका नहीं मालूँ तुमका भी तो हाई पैसा हाई पैसा हाई पैसा अरे पैसे से सुविदा खरी दी जा सकती है सुखसांती नहीं कही कहा तो मलकिन पैसा ने हमरे आख पट्टी बांधिया था आज युकरी वज़ा से अपनी सोनिया बिटिया और अपने परिवार की जिंदगी भी अमने देख पाए दुए दिन से हम यहां पड़े हैं पर कौनों देखने तक नहीं आया ऐसी गत हो गई हमारी अकेले पड़ गए हम अनिकाल हो बस मलकिन एक तुम्हाई हो जो परच्छाई बनके हमरे साथ चल रही हो ऐसा कह रहे हैं अरे आप तो हमारा अर्धांग है हमारा सिनूर अरे आई कर दिया है कि आज हम अपने बिटिया से भी आख नहीं मिला पाएंगे अधिकार हमको अपने बाप होने पे आज हम उबिटिया से भी आख नहीं मिला पाए रहे हैं जिसको कि हमने पाल पोस्ट के बड़ा किया है आप समझ में आया आपको अरे गलत का पधिनाम गलत ही हो ग आज बिटिया दामाग केउ साथ में है तुम ऐसे हमार साथ छोड़ के जाने के बात कह रही हो मेलकिन अगर तुम हमार साथ छोड़ के जावो न तुम सामने जो गंगा माई बहे रही हैं на हम यह कोट का अपन ज Lambajim यही बात है, तो हमो तुम्हे साथ गंगा जी में दुक्की लगा देंगे, ऐसे जीने से तुम मर जाना अच्छा, तुम अजसे कह रहे हो मलकिन, जब जीना पहाद जैसल लगे लाग, तो डूब के मरे जाये तो और का, अरे मुक्ती मिले ऐसे नाकारी जिंदिकी के बोग से, यह तुम ठीक कह रहे हो मलकिन, चलो मलकिन, चलो पता नहीं, ममी पापा भी मंदर में क्या चले गए, कुछ चुछ, खापी भी रहे है, या नहीं? कहीं लोग उनको बिखारिवा समझ ले, उनको तो चच भी नसीब नहीं हुई, अभी तक तक कोई भी खबर नहीं आई है, पता नहीं क्यासे होंगे वो लोग, यह भगवान उनकी मदद करना, अरे, सागर की दुलहन, कैसी हो? हाँ, मैं ठीक हूँ, लेकिन आप कौन? और आप मुझे कैसे जानती है? अरे, हम तुम्हारे पड़ोस में रहते हैं, और तुम हमें जानो या ना जानो, पर हमें सब पता है, कि तुम सागर की दुलहन हो, है न? अच्छा, इक बात बताओ, क्या तुम्हा कलेजा पत्थर का है? ऐसा क्यों कह रही हैं? जिस और का कलेजा पत्थर का होता है, न? वही अपने माबाप की खबर नहीं लेती. कहना क्या चाहती हैं? यही, तुम कुछ नी समझ सकती न? अरे, तुम्हारे माबाप वहां मंदिर में बड़े खाप चान रहे हैं. और तुम यहां ठाट कर रही हो. तो फिर मैं क्या करूँ? बस, माबाप से नाता तोड़ लिया. अब कोई संबद नहीं है तुम्हारा? है, क्यों नहीं है? तो फिर का है ऐसा कर रही हो? मैं क्या कर रही हूँ? अरे, अपने माबाप की ये हालत कर दी. सुभा मंदिर गई थी, वहां देखा उनको. क्या? आप मेरे ममे बापा से मिले? हाँ. कैसे हैं बोलो? कैसे होंगे? विकारियों जैसी हालत हो गई है उनकी. जो कोई आता जाता है, एक या दो रूपया डालके चला जाता है. उनको देखा, तो हमारी आखे तो दब दब आ गई. क्या सच मेरे साथ? तो हम क्या जूट बोल रहे हैं? अरे, अपनी आख से देखकर आ रहे हैं उनको. एक बात बताओ. क्या तुम्हारा मन नहीं करता? क्यों को घर ले आओ? किस हाथ से उन्हें हाली कराओ? ये मेरा ससुराल है. मेरा पीहने. कैसी बात कर रहे हैं? क्या तुम्हारा कलेजा नहीं फटता? अरे, पेट में दाना पानी कैसे हजम होता है तुम्हारे? नीन कैसे आती है? माबाप है आखे? पाप कर रही हो तो. मैं, मैं उनके लिए सिर्फ रोई सकते हूँ. रोने से माबाप के लिए फर्स पूरा नहीं होता तुम्हारा. मैं क्या करूँ? आज जब वो तुम्हारे आस्रे हैं, तो तुम्हें अपना हाथ खीच लिया. मुझे समझ पे नहीं आ रहा. मैं क्या करूँ? ये सब कुछ मेरी वाज़ा से हुआ है. अरे, रो क्यों नहीं हो? जब शशी और प्रीतम यहां रह सकते हैं, तो पर जिसकी मजभूरिया वो क्यों नहीं हा रह सकता? जो होना है, वो ही होते हैं. अरे, बिजमान! क्या होगा? कहां जा रहे हैं? महराच, सब मौम आया छोड़के, जहां से आये थे, अब अब वहीं वापिस जा रहे हैं. अच्छा, घर जा रहे हैं. अच्छी बात है. वो इसे आजकल के पूत, पूत नहीं कपूत होते हैं. बुड़ापे में, माब आपको घर के किसी कोने में जाके छोड़ देते हैं, या तो किसी बृद्धा अश्रम में ले जाके छोड़ देते हैं. ऐसी बात नहीं है. ना, ना, कुछ ना कहो, हम सब समझ गए थे. कि तूम अपने बेटे से रिशियाए के आये हो. बहुत पार्खी नजर है हमारी. हम तो चावल के एकदाने से पता कर लेते हैं, कि भात कितना पका है और कितना नहीं. चलो अच्छा हुआ, जो आपस आ रहे हो. सब हरी की एक्छा से होता है. माराज, ऐसी बात नहीं है. ना, ना, हम सब समझ गए. पहले घर जाके एक काम करना, अपने बेटे को चमादान दे देना, साब सही हो जाएगा. नहीं, पुझारे जी, आप नहीं समझेंगे. क्या? अरे, पुझारे जी, हमारा इस अंसार में कौनों नहीं है? हम निपूती है. अईशा नहीं हो सकता. सिवशी बोलिए. क्या कोई बच्चा नहीं है क्या आपको? हमारा कौनों लड़का नहीं है. तब ही आप दोनों इतना दुखी हो कि बुढ़ापा कैसे कटेगा? अरे, उस उपर वाले पर भरोसा कीजिए. वो बड़ा बलवान है. जैसे अब तक कटा है, वो इसे आगे भी कड़ जाएगे. इबाब तो आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, माराज. शोला आने सच. एक बात और है, दुखी मत हुगा करिये. जिसका इस संसार में कोई नहीं है, उसका उपर वाला है. आप अंडेजी, आप सही कह रहे हैं. अब यह ही सोच कि हम लोग हमेशा हमेशा के लिए पर वाले के पास जा रहे हैं. क्या मतलब? चलो मलकी. अरे रुको, रुको. अरे कोई रुको इनको, रुको. अरे भगवान, जान देना पाफ है. जान मत दो. ए भगवान, सिव, सिव, सिव. सागत, मुझे अभी परामदे में बुड़ासन मिली थी. अरे सुनिये, तुम उसे बात मत करा करो. अरे जितना हुसे कैसे अवाइट करो, वो अच्छी औरप नहीं है. मैं समझती हूँ. लेकिन सागत, आज वो मंदर गई थी. अरे वो पूरा दिन तो गाव में घूमती रहती है. मंदर चली गई, तो कौन से नहीं बात हो गई? नहीं सागत, आज वो मम्मी पापा से मिली थी, और मुझे बता रही थी. क्या, क्या बता रही थी? क्या बताएगी वो, वो जो बता रही थी, मुझे बहुत शर्माई. अरे, ऐसा क्या कह दिया उन्होंने? वो कह रही थी, कि मम्मी पापा बहुत दुखी है. और बंदर में विकारियों की तरह पड़े हुए सागर यह सुनगर तो मुझे रोना ही आ गया अमनी पापा और विकारियों की तरह सोनिया किसी के भी माबा बिश्टरा रहे तो तो दुख तो हो गई ना सागर मैं जानती हूँ कि मेरे पापा बहुत बुरे लेकिन वक्त ने उनके किये की सजा भी दिया उनका तो सब कुछ लुट चुका है उनके पास सचुपाने की जगा भी नहीं है सुनिया मैंने कहा तो तुमसे कि मैं अपनी दर्फ से पूरी कुशिश कर रहा हूँ सागर मैं तुम्हारे सामने हाथ चोड़ती हूँ मेरे ममी पापा को पहली बहुत सजा में चुकी प्लीज उन्हें वहाँ सजा मन दो कई ऐसा नहां कि मंदर की सीड़ें पर वो सर पटक पटक कर अपनी जान दे दे अरे तुम ऐसा क्यों कह रही हो वो अपनी जान को देंगे अपनी शर्मिंदिकी के कारफ वो अपनी जान दे सकते है मेरे ममी पापा को बचा लो सागर मेरे कातरे अपनी पत्नी की आखरी इच्छा मढ़ी कर दो मैं तुमसे जिंदगे पर कुछ नहीं मागूँगी सागर अगर ममी पापा को कुछ हो गया तो मैं अपने आपको कभी माफ नहीं कर पाँगी सागर प्लीज अच्छा तुम तुम परेशान मतों मैं मैं खुछ जा कर देखता हूँ पीजी यह रोना मत करो मैं देखता हूँ पीजी यह रोना मत कर देखता हूँ अरे जजमान आप यहाँ बिना हमारी अनुमत के क्या इधर उगर देख रहे हैं कोई खोजबीन कर रहे हैं क्या क्यों यहाँ खड़े हो के देखने के लिए आपकी परमिशन लेनी पड़ेगी नहीं अनुमत की जरूरत नहीं है पर आप धूड किसको रहे हैं आपको बताना जरूरी है तो आप यह बताईए कि अभी कुछ दिन पहले यहाँ यहाँ पती-पत्नी आये थे पती-पत्नी मतलब अधेर दंपती और जिसमें से आदमी मूच बाला था ना हाँ-पहा आप धि केरे होई है पंड़ जी अप उनके बेटे हो जी नहीं भतीजे होगए फिर पोटे होगए सई पकड़ा मैंने ना अनौन गोर्न पंड़ फिर क्या रिस्ता है अपका उनसे उस तो होगा जिसके लिए आप यहाँ डूडने आये हो जी मैं उनका दूर का रिष्टेदार हूँ कि बारे में पता चला तो उन्हें खोजने चले आया शूँ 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 कैसे रिष्टेदार हूँ आप क्यों? क्या हुआ? अब आये हो उनकी सुद लेने तोनों बड़े दुखी थे क्या मतलब? बहुत देर कर दी पहले आना चाहिए था देर कर दी का क्या मतलब पंड़ाजी? कुछ हो गया क्या उन्हें? कुछ हुगा नहीं पर ओ लोग चले गए कहा? बहुत दुखी थे बिचारे यहां भगवान के आगे पस्तावे के आग में जल रहे थे और बहुत खिन मन से चले गए यहां से पंड़ाजी वो गये तो गये कहा? भगवान की सरण में हमेशा हमेशा के लिए दोनों बहुत दुखी थे दुख के कारण गंगा जल में जल समाधी लगाने चले गए हमने उनको रोकने की बहुत कोशिश की पर वो नहीं मने आपने बहुत देर कर दी आने में आपने बहुत देर कर दी आने में दोनों बहुत दुखी थे दुख के कारण गंगा जल में जल समाधी लगाने चले गए